हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन कबाब। इसके लिए मैंने थोड़े से सोयाबीन लिए हैं। अब मैं इसे गर्म पानी करके बॉईल करूँगी और एक उबाले आने तक मैं इसे चलाऊँगी। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए, हमारे सोयाबीन में उबाल आ चुका है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और मैं इसे ढककर लगभग आधे घंटे रखूँगी, इससे हमारी सोयाबीन अच्छे से फूल जाती है। सोयाबीन को मैंने अच्छे से वॉश करके इसे अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर दिया है। बिल्कुल बारीक ग्राइंड करना है, देख सकते हैं आप। एक इंच अदरक का टुकड़ा, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है और एक प्याज को भी मैंने बारीक काट लिया है। अब हम सोयाबीन में बारीक कटे हुए प्याज को डालेंगे। बारीक कटा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को डालेंगे। धनिया पत्ते डालेंगे। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच गोलकी पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गर्म मसाला, स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच मैदा और हम इसमें एक चम्मच अरारोट पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसे कबाब का शेप देंगे। एक छोटे से बाउल में मैंने पानी ले लिया है। अब चलिए इसे अच्छे से बनाते हैं। मैंने कुछ आइसक्रीम स्टिक्स लिए हैं। थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लेंगे, इससे हमारा डो हाथ में चिपकेगा नहीं। देखिए कितने अच्छे से ये शेप ले रहा है। इसे अच्छे से हम शेप देंगे और इस तरह से मैंने सारे कबाब को रेडी कर लिया है। तेल को हाई फ्लेम पर गर्म कर लेंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और धीरे धीरे अपने सारे कबाब्स को इसमें डालेंगे और एकदम लो फ्लेम पर हम इसे पाँच मिनट तक पलट पलट कर पकाएँगे। देखिए कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। हम इसे अच्छे से पकाएँगे ताकि ये अंदर तक कच्चा ना रहे। सोयाबीन में बहुत ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, इसीलिए ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। आप कबाब को अलग शेप में भी इसे फ्राई कर सकते हैं। देखिए मैंने इसे टिक्की के शेप में भी फ्राई कर लिया है। अब हम सारे कबाब को इस तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे। एक बात का ध्यान रखिए कि फ्लेम हमेशा लो होना चाहिए, नहीं तो हमारे कबाब कच्चे रह जाएँगे। देखिए ये भी कबाब रेडी हो चुका है। इस तरह से हम अपने सारे कबाब को फ्राई कर लेंगे। अच्छे से पलट पलट कर हम इसे सेक लेंगे। लगभग पकाने में पाँच से सात मिनट लग जाता है।
हमारा कबाब रेडी हो चुका है, चलिए हम इसे सर्व करते हैं। देखिए, ये देखने में भी बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। ट्रस्ट मी, आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपके परिवार को ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपको चैनल पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.